आधरनियक केर सेर्ट गुरुकुल मैला आथ सिं कॉमर्स कॉलज के वरिष्ट अवम आधरनियक दियापकगनद गुरुकुल मैला आथ सिं कॉमर्स कॉलज के वेधरीन विद्यार्थीगन 컨 oso ens हम सब के लिए एक बहुत ही गौरुव का दिन है बड़ा फक्र हम सब को होना चाहिए कि हम उस भूमी में हैं जिसमें इतने सारे करांतिवीर इतने सारे बद्धी जीवियों ने जन्म लिया है पिच्चतर वर्ष में हम लोग जब प्रवेश कर रहे हैं कुछ एक बाती जो हैं आज इस अफसर पे बड़ी प्रस्तुत होंगी गणतन तक दिवस के रूप में इस दिन को मनाया जाता है Republic Day इसके पीछे का मर्म क्या है इसके पीछे की सोच क्या है भारत के बहतरीन नागरिक होते हुए हम सब के मन में ये ख्याल हवश्याना चाहिए कि सबिदान क्यों इतना जुरूरी है क्यों सबिदान में लिखे हुए एक एक शब से हमें अवगत होना चाहिए परिचत होना चाहिए जो हमें अपनी जिम्मेदारियों का एहसास कराता है जिस तरह से एक शेष राष्ट के लिए एक शेष सबिदान जुरूरी है उसी तरह प्लैटों कहा करते थे एक आदर्श राज्य के लिए एक बहतरीन राज्य बनाने के लिए बहुत सुरूरी है कि हम अपने जिम्मेदारियों से परिचत होना प्राया अक्सर हम लोग हकों की बात करते हैं प्राया अक्सर हम ये कहते हैं कि भई इसकी हमें आविशक्ता है उसकी हमें आविशक्ता है लिए कही न कहीं अपने जिम्मेदारियों को हम कहीं आशिक रूप से क्या हम परिपून करने में सफल होते हैं क्या उसकी तरफ हम रुजान करते हैं एक प्रश्ट हमें अपने आप से अपने सेम से जरूर पूछना होता 75 वर्ष हुए खास गौर कीजिएगा तमाम जो विद्यार थे गणिया बैठे 75 वर्ष गंतंग दिवसके जो हमारे सविदान में लिखा गया था करी जितने हमारे विश्व के बहतरीन कॉंस्ट्यूशन्स थे उसका उन्होंने अध्यम किया अभ्यास किया फ्रेंच रिवलूशन के तहब जीन जैक्स रूजो के एक शांदार पुस्तक है दो शोशल कॉंट्रैक्ट Liberty, Equality, and Fraternity तीन माह मंत्रों नों ने हमें दिये Liberty, Equality, and Fraternity एक ऐसा देश एक ऐसे देश की परिकल्पना था जिसमें सब आजाद हो Liberty जिसमें सब सामान हो ऊच नीच, जाती धर्म किसी चीज का बेद्भाव न हो और fraternity यानि भाईचार के हम सब एक हमारी पहचान है के हम भारती है we are Indians first and we are Indians lost ये ख्याल मन में हर पल धड़कना चाहिए we are Indians first and Indians last और भारती होने के नाते कि आज के दिन हम ये कसम खा सकते के अपने छेत्र में अपने दाइरे में रहे के कुछ कुछ मात्र आन्शिक हो लेकिन कुछ भेतर हम कर सकते हैं incremental improvement की बात करते हैं आपने देखा आपने पढ़ा होगा कि हमारे आदर्णिये पुज्य नाजवाई कालिदास मैता सारे विष्ष में उन्होंने ब्रह्मन किया था लेकिन एक एक ऐसे महानंत्र से वो बहुत प्रेरित हुए थे एक ऐसे देश कि लोगों से बड़े प्रेरित हुए थे जो ठकते नहीं जो हारते नहीं हैं और वो थे जैपनीज किस तरह से उन्होंने अपने आप को मुस्ताइद किया खड़े हुए दुत्य विष्ष उद्ध के बाद और आज जपान में बनाई हुए चीज़ें जो है सारे विष्ष में अपना डंका बोल रही है उसके पीछे जो मंत्र था जो सूत्र था आज इस अफसर पर हम लोग ये चीज़ अपने जहन में जरूर बिठाई है और उस ख्याल को जहन में बिठाने से पहले एक कोशिश हम लोग आज मिलके करेंगे मैं आप से गुजारिश करूँगा कि जहां बैठे हैं जस्तिती में है जसे मैं कहूं मेरे साथ दोराईएगा बैठे बैठे जिस किसी मुद्रा में हैं आप हैं मेरे साथ दोराईएगा और आपको जो मुद्रा करनी है आपको दोनों अपने हाथ उचे करने है खास उस मुद्रा पर गौर कीजिएगा सब तयार हैं सब तयार हैं दोनों हाथ अपने तयार रखिएगा और जैसे मैं कहूं जैसे मैं एक मंत मैं कहूँ आपको कहने को जो मंत्र हमारी जीवन की सक्षियत है हमारी पैचान मैं कहूँगा भारत माता की और आप कहेंगे अपने दौनों हाथ उठा के कहेंगे जै सब तयार है खास गौर करिएगा एक जापनीस exercise हम लोग सब मिलके करने वाले है हम लोग देखते हैं कि इस exercise में हम लोग एक गल बगल नह देखिएगा सिर्फ अपने आपको देखिएगा एक साथ भारत माता की जै भारत माता की जै भारत माता की जै आपने एक मुद्रा करी अभी सबने देखा एक दूसरे से छोटे बच्चे और बड़े बच्चों में क्या फर्क होता है खास गौर कीजिएगा छोटे बच्चों को जब कहा जाए तो तुरंद उनके दोनों हाथ उचे उठ जाते हैं उपर उठ जाते हैं बिना कोई जिजग के बिना कोई संकोच के दौनों हाथ सीधे हुपते उपर आपके भी अच्छे थे लेकिन उसमें आप देखेंगे कि दोबारा कहा जाए तो और आपके हाथ उचे करने में थोड़ी से गुंजाईश और हो सकती है कुछ ऐसे करते हैं कुछ लोग के हाथ उठते हैं लेकिन आप पूरे ऐसे सीधे रखेंगे सीधे रखेंगे आप देखेंगा कि गुंजाईश रहती है इस फिलोसफि को कहते हैं काई जैन बोलिए का क्या कहते हैं काई जैन फिलोसफि काई जेन फिलासोफी कि थोड़ी बहुत गुंजाइश रह जाती हाथ की एक सीमा होती है लेकिन हमारी जिंदगी में हमेशा गुंजाइश होती बहतर होने की गुंजाइश होती आप जो सवस्था में जैसे हैं जहां है क्या देश के लिए सोच रहे हैं ठीक्रमंद है क्या चिंता है आपको क्या हम समय नश्ट नहीं कर रहे हैं यह अपने आपको आपसे पूछना है क्या मैं इस संस्ता में पढ़ रही हूँ जिस संसा में मकारियोथ हूँ क्या उसका एक शंड शंड जो मैं देश के लिए मैं त्याग और भलिदान के तहट मैं काज कर रही हूँ के नहीं आपको अपने आप से पूछना होगा देश ऐसा ही नहीं बनता है देश ऐसा ही नहीं बनता है देश नहीं बनता है ऐसा एक बड़े शांदर कवी ने कहा है होता है उचे एक बकाहनों से मा का मस्तथ पूंचा होता है बच्चो के बलिदान बलिदान दना है देश खून मानता है खून का मकलव रक्त नहीं होता है बलिदान होता है आज इस अब सफर हम सब ये प्रण लेते हैं अपने आप से कहिएगा अपने आप से पूछिएगा ये ना कहिएगा कि देश ने मेरे लिए क्या किया है ये कहिएगा कि मैं देश के लि बारे में सोचूंगी। हमेशा आप में राश्ष्ट के बारे में सोचूंगी। जैसा था SYUNG समय मुकि तक भारत और ने कि नयाय। बच्चे भूत्वर विद्यार्थिगंड वापस अपने गाउं में जाती है सरफंज का जो है वो चुनाव लड़ते हैं और जिस गाउं से आते हैं उसी गाउं को रोशन रोशन कर देती हैं सबके बनाते हैं इमारत बनाते हैं उनके मंदे वह एक भाव जो धड़कता रहता ह किनो मुझे अपने गाउं के लिए कुछ करना है अब शेहरों में आने के आवशक्ता नहीं गाउं ही को हमने समर्द करना है आने वाला भारत जो है वो यहां से इधर स्थालांतरत होने में नहीं अपना समय नष्ट करेगा लेकिन जहां है उसको बहतरीम बनाएगा उसे हर गाउं एक भारत होगा जिस छेत्र में आप रहते हैं जहां आप खड़े हैं वही हमारा भारत है ये प्रण हम आज लेंगे और याद रखेंगे उन कुर्बानियों को जिनकी कुर्बानियों के कारण ये राष्ट बना है हमेशा देखिए याद रखिएगा कि देश हमेशा जो है खून मांगता है खून यानि कुर्बानियों कौन से कुर्बानियों कर सकते हैं क्या हम अपने दुर्बुणों के कुर्बानियों कर सकते हैं क्या आज हम ये प्रण ले सकते हैं कि हम वक्त से आएंगे क्योंकि हम अपने पईवार के लिए जी रहे हैं अपने समाज के लिए जी रहे हैं अपने राष्ट के लिए जी रहे हैं आप से समय मांग रहा है मात्र और समय दान से ज़्यादा बैतर और कोई दान नहीं कोशिश करेंगे तो सारी संकल्प हमारे पूरे होगे आईए ये सबसर पर जिस तरह से खेर साब ने आद देखिए खेर साब वो मीव है हमारे आज जुनोंने हमारे निमंतरण को बान देके वे आए हैं हमें अपने मीव को अपनी जड़ों को कभी नहीं भूलना चाहिए हमारी जड़े हैं इसलिए ये इमारत बुलंद है केर साब जैसे नेक्तिजा है उन्होंने इन जड़ों को सीचा है हमने खुन पसीने से चीचा है इसलिए आज जिस बुलंदियों पे मिल्या कोलेज है आज उनके तहट उनके परिशन के तहट उन्हें हमें प्रणाम करना चाहिए वंदन करना चाहिए उनके जैसे करमट करमट्यारियों के लिए हम हमेशा शुक्र गुजार रहेंगे आभारी रहेंगे कि उन्होंने वक्त दिया और तालीम भी वक्त और तालीम आने वाले बीडी को उन्होंने तयार किया ये काज हम सब को करना है मिल के करना है आईए एक साथ फिर से हम लोग अपने अपनी जगे खड़े रहें ये हो जाएंगे प्लीस मेरे आप से अनुरोद है और भुलंद अवाज में सारे भ्रमान में हमारी वाज गूजे इस तरह से हम नारो लगाएंगे भारत मता की भारत मता की भारत मता की गंदे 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 बिन्यो अब मैं आभार व्यक्त करने के लिए डोक्टर सर्मिस्वा बेन पटेल को आमंत्रित करूँगी प्लीस मेरे धन्योफ आज के इस गंदे तर युएस पे मैं आभार व्यक्त करते हुए सबसे पहले याद करती हूँ हमारे सम्विधान को बनाने वाले उन सारे मेंबर्स को हमारे भारत्य विद्वान को जिनोंने इतना अच्छा सम्विधान बनाया कि हम आज अपना जीवन किसी भी प्रकार की मुश्केली के बिना बिता रहे हैं उनको वंदन करते हुए मैं आभार व्यक्त करना चाहूंगी हमारे संस्था के स्थापक कुलपिताश्री नानजी भाई कालिदास महता को मैं उनको आज इसलिए याद करती हूँ कि जब ये देश प्रजासत्तक नहीं था गणतंत्र नहीं था तब भी उन्होंने जो भी काज किये वो अपने देश के लिए किये अपने जन समुह के लिए किये वो ना ही सिर्फ सॉ़रास्प्र में ना ही अपने गाओं में पर देश विदेश में भी किसी भी व्यक्ति को सहायत बनने के लिए तत्पर रहे हम जानते हैं उनका इतिहास से हम खुब खुबी परिचित है कि गुजरात राज्ये की स्थापना के वक्त भी उन्होंने साल भर का जो हमारा निर्वाह हो सके गुजरात राज्ये का उतना धन बिना किसी संकोच के उस समय के अपने मुख्यमंत्री श्री को निश्चिंद करते हुए बड़े ही आदर से उनके साथ बाते करते हुए उनको खाना खिलाते हुए दे दिया था तो ये जो उनके जो दृष्टी कांड थे उसी से स्थापित हुई ये संस्था में जब हम पढ़ रहे हैं तो हमेशा ये याद रखना है कि जब देश आजाद नहीं था तब भी जो जन्द के लिए काम कर रहे थे अब तो देश आजाद है हम अपनी आजादी को बखुबी अच्छे से उसका उपयोग कर सके उसके लिए बनाए गए संविधान में कहीं भी कोई तुरूटी नहीं है लेकिन हमें सोचना है कि इस देश को आदर्श राज्य बनाने में आदर्श देश बनाने में हमारी भूमी क्या क्या हो सकती है हम अपना एक आज बड़ी जागरुती के साथ करे तो भी हमारी फर्ज हम ऐसे ही अदा कर देंगे तो मैं अब हमारे पुज्य कुलपिता जी नान जी भाई कालिदा समेहता का भी इस राश्विय परवपे अभार व्यक्त करती हूँ मैं अभार व्यक्त करती हूँ आज के हमारे मुख्य हाती थी श्रीख हैर भाई का आपको बताती हुए मुझे बड़ी खुशी होगी कि जब मैं उनसे पहली बार मिली तो मुझे ऐसा बिल्कुल नहीं लगा कि मैं किसी अंजान व्यक्ती से मिल रही हूँ उन्होंने मुझे अपनी बेटी की तरह आउकार दिया अपनी पतनी के साथ वो मुझे लेने के लिए अपने द्वार तक दोड़े आए और फिर उन्होंने जो मुझे से बाते की वो सारी बातों के पीछे मैं आप सब को बताना चाहूंगी कि मुझे वोमन एंपावर्मेंट का इतना बड़ा वो दुरुष्टान्त मिला उनके पास से बच्पन में उनके फादर नहीं रहे तब भी उनकी माने जो कस्ट अपने बच्चों के लिए उढ़ाए एक घर बनवा लिया बच्चे कहीं छत्रे के बिना न रहे और उनको सुशिक्षित किया उसे पंत पर खेर भाई भी चले इस संस्था में उन्होंने करीबन 33 साल तक अपना योगदान दिया अपने बेटियों को भी खूब पढ़ाया उनकी बाते भी वो मेरे साथ बड़े आनन्द से कर रहे थे कि उनकी दोनों बेटियां गुरुकुल मही सर्विस करती है तो इस बात के लिए मुझे बड़ी खुशी हुई कि खेर भाई बोले आपकी ही उमर की है मेरी बेटी और अपने बड़े पिता जी के बाते और उस समय के भारत की बाते उन्होंने हमारे साथ काफी घंटे भर की तो मैंने कहा कि आपको मैं निमंतरन देने के लिए एनसेस और अनसेसी विवाग की तरफ से आई हूँ उन्हें बला मैं जरूर आ जाऊंगा और वैसे तो जोब के दर्मियान वो अपनी पत्नी को लेकर कहीं बाहर नहीं निकले है लेकिन अब हम निवरूत है तो मैं अपनी पत्नी के साथ आऊंगा उन्हेंने बला मैं बड़ा हेल्थी हूँ तो मुझे बड़ा अच्छा लगा मैंने कहा कि आपकी हेल्थ के पिछे कहीं न कहीं जैसे आपके जीवन के पिछे आपकी माता का योगदान रहा है वैसे आपकी हेल्थ और आपके खुशी खुशी बरे जीवन के पिछे पुष्वबेन का भी बहुत बड़ा योगदान और उनका हाथ है तो हमारे अमंत्रण को सिकार करते हुए आज खेर भाई अपनी पत्नी के साथ पुष्वबेन के साथ यहां उपस्तित है तो मैं तहे दिल से उनका ब्रुहत गुरुकुल परिवार की बती खुब आभार व्यक्त करती हूँ शुक्र गुजार करती हूँ ठेंक्यू घेर भाई मैं आभारी हूँ हमारी कॉलेज के अधरनिया प्रिंसिपल सर की जब भी हम कोई भी कारेक्राम का आयरुजन करते हैं वो हमारे साथ उसकी सफलता तक उसकी समाप्ती तक जुड़े रहते हैं हमारे काज में काज वो करते रहते हैं सर मैं आपकी शुक्र गुजार हूँ कि इस पावन अवसर पे हमें किसे भी कारिय की यहां पर खोट नहीं है और हम एक अच्छा सा कारेक्रम नेशनल परवा खुब सफलता के साथ मना रहे हैं इसकी साथ मैं आबारी हूँ एनेसेस प्रोग्राम ऑफिसर डॉक्टर केत्की बेम पंडिया की और डॉक्टर रांजेदर भाई चोधरी की कि वे अपनी टीम के साथ इस राष्टिय परवे के कारेक्रम में मेरे साथ कंदे से कंधा मिला कर चल रहे हैं मैं एड़वाईजर नायन सर की भी आबारी हूँ कि जहां भी हमें जरूरत पड़ती है वे हमारे साथ खड़े हैं मैं आबारी हूँ NSS की वो हर बच्ची की जो इस प्रोग्राम में आज जुड़ी है मैं NCC केड़ेट की भी आबारी हूँ कि उन्होंने बहुत कम समय में बहतरिन परफॉमंस दिया है मैं आबारी हूँ हमारे संपुर्ण स्टाफ की खास करकी दिप्तिवेडम और छाया मेडम की कि जुन्होंने इस कारेक्रम को जब हमने शुरुआत किया तबी से वो हमारे साथ NSS और NCC विभाग के साथ जुड़ी हुई है इस काज में आज के इस कारेक्रम में जो हमारे साथ मीडिया की भूमिका में जुड़ी हुई है उन दोनों बच्चियों की भी में शुक्र गुजार हुई साउंड के जो दिक्कत थी हमें तो उसके लिए कल दो पहर से लेकर शाम तक हमारे साथ जो जुड़े हुए अबारी हूँ पूरे संपुर्ण गुरुकुल की स्टाफ की जो हमारे यहाँ व्यवस्थापन में मेरे साथ जुड़े हुए थे और मैं आबारी हूँ इस देश की कि उन्होंने इस भूमे पर हमें खड़ा रखके यह राष्ट्रिय पर्व मनाने के लिए हमें जो दी है एक समुरुद्य भूमी दी है तो उसके लिए मैं हमारे सारे राष्ट्र की आबारी हूँ थेंक यूँ